हलो दोस्तों वेलकम टू माई चैनल मैं हूँ बीना और बीनास क्रियेशन में आप सभी का स्वागत है हम आज बनाएंगे कच्चे आम का सलेड जिसे गुजराती में कचुमबर भी कहा जाता है कच्चे आम में फीटामिन ए और सी भरपूर मात्रा में होता है तो आप कच्चे क्याम की रेसिपी अपने डाइट में एड़ करते हो तो गर्मियों में डिहाइड्रेशन का जो प्रोब्लम रहता है वो नहीं होगा तो चलिए इसे हम बनाना सुरू करते हैं सबसे पहले हम यहाँ पर एक कच्ची केरी और प्याज ले लेंगे इसे हम अच्छे से छील के इसको हम बारिक काट लेंगे दोस्तो ऐसी ही नई नई रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो आप देख सकते हैं मैंने आपर कच्ची पक्की केरी ली हुई है जिसे हमें बारिक काट लेना है आप चाहें तो चौपर से चौप भी कर सकते हैं दोस्तो अगर आपको मेरा वीडियो जरासा भी पसंद आता हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें और पास में दिये गए बेल बटन को जरूर से क्लिक करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिपिकेसन मिलती रहें और सबसे पहले आप मेरे वीडियो इसको देख सके ये सलेट खाने में बहुत ही अच्छा लगता है आप अपने घर पर एक बार जरूर से ट्राइ कीजिएगा और इसे बनाने में भी ज्यादा वक्त नहीं लगता है सिर्फ 2-3 मिन्टों में बनकर रैडी हो जाता है तो आप देख सकते हैं हमें इस तरीके के छोटे-छोटे इसके टुकडे कर लेने है दोस्तो ये सलाडा खाने से पहले 10 मिनिट पहले बना कर रख दे क्योंकि इसमें नमक भी होता है तो ये पानी छोड़ेगा इसलिए खाने के ठीक 10 मिनिट पहले ही आप इसे बना ले अब हम इसमें मसाले एड़ करेंगे तो मैंने आपर पहले स्वाद अनुसार नमक एड़ किया है उसके बाद कस्मीरी लाल मिर्च तीखा आप अपने हिसाब से ले सकते हैं तो मैंने आपर हाफ टीश्पून कस्मीरी लाल मिर्च तीख की है उसके बाद हम इसमें डालेंगे हाफ टीश्पून चीनी चीनी डालने से इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है केरी की खटास थोड़ी दूर हो जाती है अब हम इसमें डालेंगे एक चोथाई टीश्पून ओईल आप कोई भी ले सकते हैं और यह ओप्सनल है अगर आपको नहीं पसंद तो आप स्कीप कर सकते हैं तो बस अभी से अच्छे से मिला लेना है तो रेडी है हमारा केरी का सिलाट तो दोस्तो आपको और कौन सी रेसिपी आम की देखनी है मुझे कमेंट करकर जरूर बताईएगा मैं फिर मिलूँगी ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए